हेलो फ्रेंड्स मैं अंजिली उठाने है हमारे चानल पर आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे तवा गार्लिक बटर नान तवा गार्लिक बटर नान बनाना बहुत ही आसान है हम गिहू के आटे से बनाएंगे तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं नान बनाने के लिए हमन तो सबस्क्राइबूरा चम्मच हम नमक है और दो चमच हम ने लिया है तो इसको मिक्स कर रिंगे मुझे ग्यों काटा लिया है ताकि हमारे बच्चे हमारे पेरेंट्स सब खा सके मैदे का खा सकते हैं थंड़ा हो जाने के बाद बिल्कुल भी खा नहीं सकते हैं अभी इसे हम मल लेंगे हमने अच्छे से गूत लिया है थोड़ा बटर हम ले लेंगे लगा देंगे दस मिनिट के लिए हम रग देंगे अमें उपर से लगाने के लिए काले तिल लगेंगे गार्लिक लसुल लगेगा और धनिया लगेगे अभी हम स्टार्ट करते हैं नान बनाना बहुत आसाल है आप इसे जरूर बनाना इस तरह से हम थोड़ा लंबा लंबा बेल लेते हैं हमने ग्यास चालू करके रखा है और हमने लोहे का तबा लिया है इसके उपर हम अभी गार्लिक डाल रहे है तर इस तरह से इसे चिपका देंगे और थोड़ा धलिया और यह काले तील और इसे थोड़ा बेल देंगे इस तरह से और इसके अपोजिट साइड पर हम थोड़ा पानी लगा देंगे और हमारे ग्यास के उपर हम तरह के उपर डाल देंगे बहुत आसान है बनाना अभी देखो थोड़े थोड़े बबल साना शुरू हो गए है जरूरी नहीं है हमें इसमें सोड़ा या कुछ और डालना है बिल्कुल हमारे दही से ही यह अच्छे से हो जायदा हमने लोहे का तबा लिया है आपके पास नहीं होगा नॉन्स्टिक होगा तो चिपकेगा नहीं यह चिपक जाना चाहिए देखो ऐसा बबल आ जाना चाहिए अभी हम इसे उल्टा कर देते हैं इस तरह से अरे पूरे नान को इस तरह से शेख लेते हैं गार्लिक बर्न हो रहा है तो अच्छे से खुश्बू आ रही है इस तरह से देखें कितना सुन्दर हो गया है कितना मस्त हो गया है तरविन प्लेट में इसे निकाल देते हैं अब इस पर हम थोड़ा बटर डाल देते हैं तो हमारा बटर नान तयार हो जाएगा बहुत ही अच्छे खुश्बू आ रही है बहुत मस्त हो गया है तवा बटर नान बनाना बहुत ही आसान है आप इसे जरूर बनाईए लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बुले थैंक यू